तो भाई चालू अपनी चाल में कामयाब हो गई। आखिरकार उसको वही तो करना था जो उसने कर कर दिखा दिया। व्लॉग में पहले तो आ गई है वही पुराना सा नाइट सूट, गंदा, बिना धुला, बदबूदार वाला, पसीने में भीगा हुआ, जिसको 2 दिन पहले से पहन के घूम रही थी। ऑब्वियसली धुला तो वो है नहीं, तो उसको बिना धुले पहन के सफाई देने के लिए पहले आ गई थी। और क्या बता रही थी, ओ my God, मतलब अब तक तो सिर्फ लड़ाई झगड़े का प्रैंक था, इसने तो डाइवोर्स का, तलाक का, ओ my God, इसकी जबान बिल्कुल नहीं लड़खड़ाई। मतलब 6-7 साल का प्यार, उस प्यार में सब कुछ करके, सारी हदें पार करके, शादी करवा के, सब कुछ करवा के, अब डाइवोर्स तक की नौबत आने लगी है इसकी। हद है भाई, कैसी बेशरम औरत है ये। कोई एक औरत सोच भी नहीं सकती कि अगर इतना प्यार करने वाला परिवार, इतने प्यार करने वाली फैमिली, इतना प्यार करने वाला हस्बैंड और इतना ऐसे दब के रहने वाला हस्बैंड, और उसके बावजूद भी ये जबान पे ये तलाक वाला शब्द ले भी कैसे आई। और उसको भी कह रही है कि हम आपसे ये तलाक वाला वो करने वाले थे, प्रैंक करने वाले थे, लेकिन हमें किसने अकल दी? उस पिद्दी सी लड़की ने, जिसको तूने पूरी तरह से बिगाड़ दिया। उस पिद्दी सी लड़की ने तुम्हें यह अकल दी कि नहीं, उसके लिए डाइवोर्स पेपर्स के बिना वो अधूरा लगेगा। ओ my God, अब समझ में आ रहा है कि तुमने पूरी तरह से उस लड़की का फ्यूचर बर्बाद कर दिया है। और क्या क्या किया है और ये क्या क्या बोल रही थी, आइए बताते हैं। Hi friends, welcome back to my channel. Channel में न्यू है तो चैनल को subscribe कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे कि हमारे आने वाली video की नोटिफिकेशंस आपको पहले ही मिल जाए। फ्रेंड्स, व्लॉग आएगा इसके बाद, अभी आप जब देखेंगे कि गैस में क्या हुआ है, उससे पहले हमें आपसे बात करनी थी। बात क्या करनी थी? एक्चुअली तुम्हें तुम्हारी अकल ठिकाने आ गई है, तुम्हें समझ में आ गया कि जो तुम प्रैंक कर रही थी ना, सो कोल्ड नाटक, नौटंकी, ड्रामा, जो भी कुछ तुमने ये रचा था, जानबूझ के किया हुआ, तुम दोनों ने मिलकर जो ड्रामा रचा हुआ था वो पब्लिक ने तुम्हारा पकड़ लिया, तो तुम्हारा तो हो गया भाई पचका। लेकिन पचके के साथ साथ तुमने अपना कितना नुकसान कर लिया है ये भी तुम्हें दोनों को बहुत अच्छी तरीके से समझ में आया, जिसमें 99.9% कमेंट जो तुम्हें सीख दे रहे थे और तुम्हें बुरा भला सुना रहे थे, अब तुम्हें समझ में आ गया कि अब मैं क्या करूं। सारे कमेंट तो मैं डिलीट नहीं कर सकती, अगर मैं सारे कमेंट डिलीट करूंगी तो फिर मेरी इंगेजिंग चली जाएगी video की, फिर व्यूज़ भी नहीं आएंगे और व्यूज़ तो पहले से ही बहुत ज़्यादा कम हो गए हैं। तो बोल रही थी कि आपको हमारा प्रैंक पसंद नहीं आया। फ्रेंड्स, अब हम प्रैंक नहीं करेंगे, वो प्रैंक जो था वो ऐसे ही था, मैं सुबह से सोच रही थी और जब फनी ऊपर नहीं आए थे तो मैंने फिर सोच लिया था लाइक that. बिल्कुल मैंने यही बोला था एग्जैक्टली। अगर आपने मेरा पॉडकास्ट सुना होगा तो मैं इसको बहुत अच्छी तरीके से, इसकी रग रग से वाकिफ़ हूँ कि कब क्या इसके ब्रेन में कितनी गंदगी चल रही है या कितनी प्लानिंग चल रही है, वो मुझे पहले ही पता चल जाता है, क्योंकि मुझसे बेहतर इसको कोई नहीं जानता है। तो मैंने पहले कहा था कि ये सुबह से 2-3 बार इसने कोशिश की कि मैं इस पर अटक लड़ाई लूँ, मैं इस पर अटक लड़ाई लूँ। वो क्या हुआ, इसको रिस्पॉन्स नहीं मिला। अब जब रिस्पॉन्स नहीं मिला और ये कह लो कि बुद्धू की तरह से वो समझ नहीं पा रहा था कि ये उससे क्या निकलवाना चाह रही थी, तो फिर इसने कह के निकलवाया, यानी कि इसको प्लान में शामिल करके, इसको सब कुछ समझा के, इसको वो प्री प्लान करके जब इसने वो प्रैंक खेला। और फ्रेंड्स, ये तो डाइवोर्स का प्लान करने वाली थी कि मैं तुम्हें डाइवोर्स दूंगी। ओह my God, इसकी ज़बान पे इतना गंदा और ख़तरनाक वर्क वर्ड आया भी कैसे? अभी 2 साल दूसरी एनिवर्सरी मनाई नहीं है और ये शब्द मुंह पे लेकर आ रही है, और इतनी आसानी से इतना बड़ा शब्द इतनी आसानी से बोल दिया बेशरम औरत ने। वाकई में ये किसी की नहीं है, ये अपनी माँ की नहीं, भाभी की नहीं, भाई की नहीं, भतीजे की नहीं, सास की नहीं, ससुर की नहीं, अपने पति की भी नहीं है। जिस पति के लिए इसने दूसरों को धमकी दी, उसके माँ बाप को धमकी दी, उनके चौखट पे आके उनकी बेइज्जती की, और इस शादी के लिए ज़बरदस्ती जिद करके अपने भाई भाभी का दिल दुखा के ज़बरदस्ती की इसने ये शादी की इस आदमी से, जिसकी वजह से इसने पूरा डाउनफॉल स्टार्ट कर, क्योंकि एक वक्त पे ना इसकी जो कामयाबी थी ना वो आसमान छू रही थी और लोग इसको बहुत बहुत ज़्यादा मानते थे और वाकई में सेलिब्रिटी की तरह से लोग इसको मानने लगे थे। लेकिन धीरे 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 कहते हैं ना, अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत, तो अब पछताओ मत बैठ के, अब तो चिड़िया जो है वो खेत को चुग चुकी है, क्योंकि तुम्हारी ही हरकतों की वजह से। जब तुम्हें कोई सीख दे रहा था और तुम्हें कोई बता रहा था कि नहीं ऐसे मत करो, ये मत करो, ये तुम्हारे लिए ठीक नहीं है, लोग बना रहे थे, वीडियोस बना रहे थे, कमेंट आ रहे थे, तो तुमने क्या कहा, नहीं तुम तो गलत कमेंट करते हो, कुछ लोग ऐसे होते हैं जो ऐसे कमेंट कर जाते हैं, बहुत सारे हमारे चंद चाहने वाले हैं। अब ये बताओ कितने परसेंट तुम्हें चाहने वाले हैं, कमेंट बॉक्स जरा चेक करके बताओ। लेकिन शातिर बहुत है भाई, बहुत ज़्यादा। ये कहते हैं ना वो कि ये जो ना 100 अम्मा की अम्मा एक है, ये इतना दिमाग तेज है इसका, इतना दिमाग चलाया इसने कि इसने दो टॉपिक को ऐसे बीच में ले आई है कि जिससे कि पुराने वाले टॉपिक तो छुप जाए। एक तो ये ऐसे सवाल पूछते हैं जिससे कि लोग जो ना इसके सवाल में ऐसे उलझ कर रह जाए कि वो पुरानी बात पे पानी डाल दें, और वही इसने किया भी। जैसे कि अब भर भर के लोग कमेंट कर रहे हैं हमारा गैस भी ऐसी फूट गया था, हमारा गैस भी ऐसी फूट गया था, ऐसे कर लेना चाहिए था, वैसे नहीं करना चाहिए था, ठंडा पानी नहीं डालना चाहिए था, कंपनी का लेना चाहिए था। अब उस बात को भूल गए कि इस बेवकूफ़ औरत ने अभी एक व्लॉग पहले कितनी घटिया हरकत की थी, जानबूझ के की कराई उस बच्ची के सामने। और भाई बच्ची की बात करो तो my God, उस लड़की की कितनी लतर लतर जबान चलने लगी। जो बच्ची बोलती तक नहीं थी, कभी उसके मुंह से आवाज़ तक नहीं निकलती थी, सिर्फ मुस्कुरा के जवाब देती थी, वो अब इतनी लतर लतर जबान चलाने लगी कि कितनी जोर जोर से कहती नहीं मैं सब चीज़ नहीं खाती हूँ, बस मैंने मूंग की दाल छोड़ दी थी, बाकी मैं सब कुछ खाती हूँ। और खाने के ऊपर याद आया, क्या कह रही थी इसकी खाला, चटोरी। ओह my God, अगर ये चटोरी है तो तुम क्या हो भाई, तुम नहीं खाती पीती हो सब चीज़ें, डायबिटीज़ होने के बावजूद भी तुम सारी चीज़ें खाती हो, कौन सी चीज़ ऐसी है जिसको तुम मना कर देती हो अपनी भतीजी से भांजी से खाने के लिए। दोनों का चेहरा कितना खिसिया रहा था, वो कहावत है ना, खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे, बिल्कुल एग्जैक्टली दोनों के शकल पे 12 बजे हुए थे, 12 बजा के अपनी शक्ल पे आए थे कहने के लिए फ्रेंड्स अब हम कोई प्रैंक ऐसा नहीं करेंगे, क्योंकि आपको हमने आपसे पूछा था कि हम प्रैंक video करें कि नहीं करें, लेकिन आपको पसंद नहीं आया तो अब हम प्रैंक नहीं करेंगे। बहुत अच्छा डिसीजन है भाई, मत करना कोई भी ऐसी घटिया हरकत जो तो प्रैंक ना हो। कह रही लेकिन वो रियली दिखाने के लिए तो मुझे करना पड़ा ना।
लेकिन फिर भी पब्लिक ने पकड़ लिया, क्योंकि तुम जितनी कहावत है ना, तुम डाल डाल हम पात पात, तो भाई तुम जितने चालू समझती हो ना अपने आप को, तो भले ही तुम्हारा नाम चालू हो, लेकिन पब्लिक तुमसे डबल चालू है। देखो एक चीज़ और बताऊं, इसने ये नाइट सूट जो है ना ये उतार के टांग देती है बिना धुले। देखो पसीने में पूरा दिन पहन रखी है। अगर आपने देखा होगा पिछले व्लॉग में इसको पहनकर झाड़ू लगा रही थी ना, सो कॉल्ड ये दिखा रही थी ओ my God मैं कितनी अच्छी बहू हूँ कि मैं झाड़ू लगा रही हूँ। ये वो है जो विदेशी आके जो थोड़ा बहुत काम करके दिखाते हैं ना, और फिर ये कहते हैं ओ my God India में ये ऐसा हो रहा है और मैं ये सफाई कर रही हूँ। बिल्कुल एग्जैक्टली अपने आप को मुदाहा में आकर ना ये ऐसे ही समझती है कि जैसे ये फॉरेन में रहती है, गाँव इसने पहली बार देखा, सारे काम ये पहली बार कर रही है, और इतनी अच्छी भाई वेल एजुकेटेड पढ़ी लिखी और बहुत ही ज़्यादा वेल मैनर्ड वाली ये बहू है, इसने गाँव पहली बार देखा, ऐसे आके बिहेव करती है। तो जब झाड़ू लगा रही थी ना इन्हीं कपड़ों में, वापस ये कपड़े टांग दिए, फिर इसने सूट पहन लिया, और सूट पहनने के बाद फिर इसने प्रैंक किया, और प्रैंक करने के बाद वो video पूरी खत्म हो गई। उसके बाद वापस से ये सूट पहन लिया, और ये अगले दिन की सुबह सुबह क्लिपिंग ले रही है, क्योंकि आंखें सूज रही हैं, आंखें अंदर से लाल हो रही हैं, और लेकिन टिंट लगाना नहीं छोड़ा भाई। तो उठते के साथ ही, जैसे कि पहले ही फरी ने कहा था कि सबसे पहले उठते ही सुबह 5 बजे, चाहे 5 बजे बज रहे हों, 8 बज रहे हों, 9 बज रहे हों, 12 बज रहे हों, सबसे पहले उठते के साथ ही ये टेंट लगाती है अपने गालों पर। पता नहीं क्या दिखाने की कोशिश करती है कि कहीं कश्मीर से आई है। भाई बस जा कश्मीर में जाकर, तेरे को कश्मीर इतने ज़्यादा पसंद है तो नेचुरल ब्यूटी होती है तो दिखी जाती है, कम से कम इतनी शर्म कर लिया कर, जिसको तूने इतनी शिद्दत से शादी की थी, कम से कम उसकी बराबरी का उससे ज़्यादा खूबसूरत मत लगो ना, ताकि उसको किसी को यूँ ना कहे ओ my God कैसे से शादी कर ली तुम, कहाँ ये कहाँ, कह ही रहे लोग। अपना एक बार कमेंट बॉक्स जरूर चेक करना, जहां लोग ये कह रहे हैं कि क्या देखा तुमने इसमें जो तुमने इससे शादी की जिसको इतनी भी तमीज़ नहीं है कि वो मैक्रोनी के साथ रोटी खा रहा था। एक बार जरा अपना कमेंट बॉक्स चेक तो कीजिएगा प्लीज़। और हमने भी वो स्क्रीनशॉट लगाया है जहाँ पे ये कमेंट किया हुआ है अपने पिछले वाले पॉडकास्ट में। तो फ्रेंड्स हम लोग प्रैंक video नहीं बनाएंगे, और खिसिया खिसिया के दोनों ना अब डिसीजन ले लिया, बहुत अच्छा डिसीजन लिया, वो भी टाइम रहती। फ्रेंड्स हम बहुत टाइम से सोच रहे थे बनाए बनाए, एक दिन पहले भी सोचा था, फिर सुबह भी सोचा था। जैसे कि मैंने पहले कहा था कि इसके दिमाग में कुछ खुराफात चल रही थी, इसको लगा कि मैं कुछ ऐसा करके दिखाती हूँ पब्लिक को जो पब्लिक जो ना खुश हो जाए, और मुझे नई पब्लिक भी जो ना वो बहुत ज़्यादा खुश हो जाए और मुझे subscribe कर ले, मेरे subscriber बढ़ जाए, मेरे व्यूज़ बढ़ जाए, क्योंकि भाई भाभी के व्यूज़ तो डाउन जा रहे हैं, तो भाई मुझे तो अपना करियर बचाना है, तो मैं कुछ नया करके दिखाती हूँ। कुछ नया करने के चक्कर में उल्टा सांप गले में लटका लिया। तो फनी इससे पहले ना हमने ये सोचा था कि हम 'DIVORCE' प्रैंक प्लान करें। अरे नहीं भैया ये क्या कह दिया चालू तुमने, ये मत करना, फिर मेरा क्या होगा, मैं तो तुम्हारे पैसों पे ही पल रहा हूँ, तुम मुझे 'DIVORCE' दे दोगे तो मुझे तो अठन्नी भी नहीं मिलेगी, फिर क्या करूंगा मैं, तुमने सारी चीजें भी अपने नाम करा ली। नहीं नहीं चालू ऐसे मत करना, तुम कहोगे तो मैं तुम्हारा और भी ज्यादा नौकर बन जाऊंगा, अभी चलते हैं, तुम कहो तो मुहर्रम तक भी नहीं रुकेंगे, अभी चलते हैं, लेकिन ये मत करना भाई। लेकिन मुझे पता था कि आप समझ जाओगे। हाँ लेकिन वो तो मुझे पता था, पता तो तुझे उसका भी था, ये जो प्रैंक किया गया था ना, तो ज़्यादा चालू मत बनो, ज़्यादा शातिर मत बनो, क्योंकि तुम्हारे में जितना दिमाग है ना पब्लिक में कहीं ज़्यादा आपसे दिमाग है। और ये वाला जो इसने प्रैंक किया ना, मैं इसको समझ ही नहीं पाया, मुझे पता ही नहीं चला। तो कहती वही तो था रियल एक्टिंग। रियल एक्टिंग नहीं थी, तुम एक्चुअल में असल में दोनों वैसे ही हो, तुम गाली गलौज करके बात करते हो, ये तू तड़ाक से बात करती है। हाँ लेकिन बस इसने इतना कर दिया कि इसने सर पे दुपट्टा रख लिया, पंखा बंद कर दिया और आप आपसे बात कर रही है। भले चाहे वहाँ पे सहर बैठी हो, लेकिन ये आप आपसे बात करती है। और सर पे दुपट्टा रखने का मैं तुम्हें एक सबूत देती हूँ। इसने एक स्टोरी लगाई थी जिसमें अपनी अम्मी से बात कर रही थी, उसमें ये बिना दुपट्टे की थी और पीछे सहर भी खड़ी हुई थी। देखो जरा एक स्क्रीनशॉट लगाया, जरा स्क्रीन की तरफ देखिएगा प्लीज़। देखा आपने, इसमें सहर पीछे खड़ी हुई है और ये बिना दुपट्टे के खड़ी हुई है, क्योंकि इसी सूट में इसने एक स्टोरी लगाई थी, क्योंकि ये कहीं से इसको प्रमोशन में आया था, तो इसने इससे पहले इस सूट को पहना हुआ था। और उसके बाद नेक्स्ट स्टोरी ये थी कि इसकी अम्मी की गोद में जो है रूबी भी बैठा हुआ था और ये वीडियो कॉल कर रही थी, क्योंकि जस्ट because इसके सर पे दुपट्टा नहीं था और ये वीडियो कॉल पे बात कर रही थी, लेकिन दूसरे फ़ोन से उसका कैप्चर करना नहीं भूला ताकि उसको स्टोरी पे लगा सके कि देखो हम ना भूले नहीं है यहाँ पे आके अपनी अम्मी को और अपने भतीजे को सो कोल्ड सस्ता सा प्यार दिखाने के लिए। वैसे तो भतीजे को कितना प्यार करती हो, उसके बर्थडे पर एक स्टोरी तक नहीं लगाई, एक ब्लेसिंग तक नहीं दी, वो भी हमें सब बहुत अच्छी तरीके से पता है, पूरी पब्लिक को पता है। तो इसने वहाँ पे दुपट्टा नहीं ओढ़ा हुआ था तो उसके ऊपर स्टिकर लगा दिया, और स्टिकर लगा दिया, जैसे कि मैंने पहले कहा ना, शहर हो या नहीं हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ये दुपट्टा नहीं लेती है। और मुझे कोई मातबरी नहीं है भाई इस चीज़ की कि ये अपने सास ससुर के सामने भी दुपट्टा ना लेती हो, लेकिन कैमरे के सामने दुपट्टा लेती है, क्योंकि कैमरे के सामने दुपट्टा लेना तो इसकी मजबूरी है, क्योंकि इसने कमिटमेंट जो कर दिया था झूठा मूठा। फ्रेंड्स हम लोग ऐसे नहीं है, हिजाब फैशन की चीज़ नहीं है। अब बताओ इससे ज़्यादा मैं क्या लाइन बोलूँगी, अब तो मैं थक भी गई हूँ वो लाइनें बोलते बोलते। हिजाब फैशन की चीज़ नहीं है, अच्छे कपड़े पहने तो अबाया हटा दिया, ख़राब कपड़े पहने तो अबाया पहन लिया। हम आगे से पूरा ढकते हैं, पीछे से पूरा ढकते हैं, और हम सिर्फ दुपट्टिया की तरह से सर पे रख लेते हैं, कान के पीछे काला दुपट्टा कर लेते हैं। और जब भी हम वो दहाते हैं, आप ये नोटिस करना, क्योंकि हमें ये किसी ने वसीयत में कहा है कि आपको सिर्फ काला दुपट्टा ही ओढ़ना है कान के पीछे करके, और वो दुपट्टा ज़्यादा चौड़ा भी नहीं होता, हमें सीना भी ढकने के लिए नहीं कहा है, क्योंकि हमारे इस्लाम में ये तो है ही नहीं। हमारे इस्लाम में तो सिर्फ ये है कि कान के पीछे दुपट्टा ढक लो, 'DIVORCE' वाले जो है प्रैंक करो, अपने पति के साथ जो ना उल्टे सीधे प्रैंक करो, और प्रैंक करना तो सरासर गलत है। क्यों? क्योंकि उसमें सरासर झूठ बोला जाता है। इतने लोग इसको सीख दे रहे हैं कि तुम जो प्रैंक करती हो, प्रैंक में झूठ बोला जाता है और ये गुनाह है। पता भी है कौन सा ये हफ्ता चल रहा है, ये कौन से 10 दिन चल रहे हैं। एक तरफ तो तुम इबादत के नात के फ़ोटो लगा रही हो, ये बता रही हो कि इबादत के दिन चल रहे हैं, और इन इबादत के दिनों में तुम ये कर रही हो, तुम्हें शर्म नहीं आई बिल्कुल भी, गैरत नहीं आई बिल्कुल भी। और फिर फनी कहते हैं ये आगे से थोड़ा सा मुझसे गुस्सा हुई तो मुझे लगा ये मुझसे किसी बात पे तो गुस्सा है, क्योंकि तुम्हें आदत है ये बिना वजह की भी गुस्सा हो जाती है और तुम बिना वजह की इसको मनाते रहते हो, क्योंकि तुम्हें तो ATM करो चाहिए होता है और इसको तुमसे सारे काम निकलवाने होते हैं। जमाना तो है नौकर बीवी का, वो करवा के। तो तुम ड्राइवर भी हो, बॉय भी हो, स्पॉट बॉय भी हो, तुम सब कुछ, कुक भी हो, घर के साफ सफाई वाले भी हो, तुमसे सारे काम कराते हो, इसीलिए तो तुमसे शादी की है। तुम कहाँ ये कहाँ, भाभी का सीरियल तो यह था हम कहाँ तुम कहाँ, लेकिन इसने ये कहा तुम कहाँ हम कहाँ, और इसलिए तो हमने तुमसे शादी की है। इतना फ़र्क होने के बावजूद भी, और भाई का इतना हमारा लेवल यहाँ है, उसके बावजूद भी एक इकलौती बहन की शादी ऐसे ऐसे लड़के से की है, ऐसे जगह से की है, क्योंकि ये भाई की चॉइस नहीं थी, ये इसकी चॉइस थी, क्योंकि इसको लड़का ऐसा चाहिए था। और कोई पढ़ा लिखा मिल जाता, कोई ऐसा मिल जाता जैसे कि होते हैं दुनिया में, तो हो सकता है इसकी ज़िंदगी इसके हिसाब से हराम हो जाती, क्योंकि इसको काम करना पड़ता, क्योंकि उसका ड्यूटी जाता तो उसके काम निपटाने पड़ते, इसको घरेलू औरत बनना पड़ता। पर नहीं, इसको जो लाइफस्टाइल इसका चल रहा है इसको वही मेंटेन करना था। तो इसको कोई लालची आदमी चाहिए था जो इसके पैसों के लालच में आके अपने माँ बाप को छोड़ दे और इसके पीछे लट्टू बना बना घूमे, सही को सही और गलत को गलत ना कहे, दिन को रात कहे और रात को दिन कहे, अगर ये जो चाहे वो कहे। देखो प्रैंक ऐसे ही करना चाहिए जो रियल लगे, और जो तुम्हारा बिल्कुल भी रियल नहीं लग रहा था। और तुम्हारी खुद की ऑडियंस ही तुम्हें बोली थी चालू अपी प्लीज़ अब ये प्रैंक व्रैंक मत करना क्योंकि ये बहुत गुनाह है। तो चालू अपी और किसी के ना सही तो कम से कम अपने लॉयल ऑडियंस की तो सुन लो, जिनकी वजह से आज तुम कमा रही हो और अच्छा घर बैठे खा रही हो। तो पता है मुझे ना ये करना था, तो मैंने सुबह से सोचा, फिर मैंने सोचा कि मुझे DIVORCE वाला करना था। ओ my God, इस पूरे इस सेशन में जितनी देर का भी इसने ये माजरा बताया है बैठ के, इस पूरे माजरे में इसने कितनी बार DIVORCE बोला है। My God, इसकी जबान नहीं लड़खड़ाई। शादी टूटना एक कितनी बड़ी बात है, पर इनके लिए नहीं है भाई, इनके घर के लिए नहीं, क्योंकि ये इन सारी चीज़ों से वाकिफ़ है। अब चाहे वो मम्मी डैडी हों, चाहे फिर वो कुछ और हो, चाहे फिर वो कुछ और हो, जैसे इनकी नानी की भी 2 शादी हुई हैं, अब पता नहीं रीज़न तो क्या रहोगे, तो इनके लिए नहीं बड़ी बात नहीं है। लेकिन किसी भी शादीशुदा को जिसके 2 साल भी शादी को नहीं हुए और शादी में कोई प्रॉब्लम ना हो, उसके लिए ये वर्ड बोलना, ये शब्द बोलना, मुँह से निकालना बहुत बड़ी बात है। और वो जो लड़की है ना, उसकी जबान देखो कितनी खुल रही है, उसका दिमाग देखो कितना चल रहा है, इतना दिमाग चलाने लगी है। वो ये कह रही है कि नहीं चालू अपी, ये प्रैंक आपका फेल हो जाएगा क्योंकि बिना डाइवोर्स पेपर्स के ना वो असली नहीं लगेगा। ओ my God, इतना दिमाग चलाया उसने। तुमने उसको एक खींच कर चमाटा क्यों नहीं लगाया? पहले बात तो चमाटा कहाँ से लगाती, तुम्हारे खुद के खींच के एक चमाटा लगाना चाहिए था तुम्हारी सास की तरफ से कि क्या बदतमीजी है, तुमने यहाँ पे आके क्या भसड़ मचा रखी है। Day by day per day हमारे घर में गेस्ट आ रहे हैं, दिन में सुबह शाम को गेस्ट आ रहे हैं, एक के बाद एक के बाद मिलने के लिए, क्योंकि हाजी हज कर कर आए हैं। और तुम्हें ये चोचले सूझ रहे हैं अपने घर में, और दुनिया तुम्हारे व्लॉग देखती होगी तो तुम ये चोचले बताओगे कि तुम यहाँ पे टिकती नहीं हो। तो मेरे हिसाब से तो इसकी सास की तरफ से उसको खींच कर एक चाटा लगना चाहिए था, और एक खींच के मारती अपने बेटे के कि क्या ये तुमने ये हरकतें कर लगा रखी हैं। उनका पूरा हक बनता है, अगर बच्चे गलत करते हैं तो माँ माँ ही होती है, चाहे बच्चे कितने भी बड़े हो जाए, चाहे बच्चे की शादी क्यों ना हो जाए। एक लगाती खींच कर दोनों को कि क्या तुमने बदतमीजी लगा रखी है। सारी दुनिया, सारा समाज, सारे रिश्तेदार, सारा जो मोहल्ला है वो सब इनके व्लॉग देखते हैं, और वो व्लॉग देखे कह रहे हैं ना, अम्मा कह रही थी कोई बात हुई है, चालू नाराज है क्या, चालू जाने के लिए कह रही थी यहाँ से। मतलब शर्म नहीं आई एक बेचारी मासूम सी एक औरत का जो अभी हज कर कर आई है, हज्जन है, जो एकदम पाक साफ दिल वाली औरत है, उसका दिल दुखाते हुए और उसके दिमाग में ये सारी बातें आई होंगी तो कितनी टेंशन आई होगी उसको कि मेरे बहू बेटे के अंदर बीच के कुछ चल नहीं रहा है, सही नहीं चल रहा है। हमने उनको चल समझा लिया, अम्मा ये सब मजाक था। मतलब पहले अम्मा को रुला के अम्मा के साथ मजाक किया, एक बदतमीजी की, फिर दूसरी बदतमीजी अब आपस में की, क्योंकि अम्मा पे तो बहुत बुरी तरह से सुनने को मिला इनको, तो सोचा आपस में कर लें। लेकिन ये नहीं पता तुम्हारे इस आपस में करने से उस माँ के दिल पर क्या बीती होगी। दोबारा से नहीं समझ में आता टाइटल देख के, ऐसे बहुत सारे लोगों को लगता है। फिर मैंने सोचा मैं ऐसी कौन सी चीज़ करूँ जो रिलेटेबल लगे। रिलेटेबल लगाने के लिए तुम कुछ भी बकोगी, कुछ भी बोलोगी, कुछ भी इल्ज़ाम लगाओगी, कैसे भी मुद्दा बनाओगी, ये भी शर्म नहीं करोगी कि जिस वजह से तुम जैसे लड़ रही हो, जैसे दिखा रही हो, जैसे बातें कर रही हो, या तुम जो छिचोरी हरकतें कर रहे थे, वहाँ पर एक लड़की भी बैठी हुई है, उसकी तो शर्म कर लेते कम से कम, ये तो देख लेते उसकी ये उम्र नहीं है सारी चीज़ें देखने की, जिसमें तुमने सारी चीज़ों में उसको बिठा के सारी चीज़ें ना केवल दिखाई, उसके सामने प्रेजेंट की और उसको शामिल भी करके रखा। और जब उसको ये लगा कि नहीं अब झगड़ा बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है और उसने कुछ बोल दिया, तो फिर उससे वापस से झगड़ भी रही थी, कह भी रही थी तुम्हारी वजह से पता चला, तुम्हारी वजह से पता चला, तुमने क्यों कहा, और हम जाओ तुमसे नहीं बात करूंगी, जाओ अपने घर जाओ। वाह चालू पी वाह, बहुत अच्छी परवरिश दी है तुम्हें, सो कॉल्ड तुम्हारी उन सितारा बेगम उनकी अम्मी ने ना बहुत अच्छी अकल दी है और बहुत अच्छी तुम्हें अपब्रिंगिंग मिली है। अपनी भाभी से तो कुछ सीख लिया होता, वो दूसरे धर्म से आई है, उसके बावजूद भी वो देखो तुम्हारी फैमिली को कितने अच्छे तरीके से रखती है। अपने माँ बाप को एक बार को भूल कर उसने बुराइयां की है, इंटरव्यूज दिए हैं अपने सगे माँ बाप को, और किसको अच्छा बताया, अम्मी को अच्छा बताया, यानी कि अपनी सास को अच्छा बताया, अपने ससुर को अच्छा बताया। उनके लिए दुनिया से, पब्लिक से, उस पब्लिक से लड़ रही है जिस पब्लिक ने उनको the great actor actress बनाया दोनों भाई भाभी को। वो आके उनसे झगड़ते थे क्योंकि उनको जब वो कुछ कहते थे, ये कहते थे मेरे फैमिली वाले हैं, मेरे फादर इन लॉ है, मैं उनके लिए अपना बेडरूम भी दे दूंगी, गाड़ी में सो जाऊंगी, सड़क पर सो जाऊंगी, तुम कौन होते हो, गेट लॉस्ट। तो वो भाभी से कुछ तो सीख लिया होता कम से कम कि मैं भी अपने सास ससुर की यही करूं। 6-7 साल में शादी को 6-7 साल हुए, लेकिन तुम तो 10-12 साल से रह रही हो ना अपनी भाभी के साथ, तो क्या उनसे एक सिंगल गुण भी लिया, एक अच्छी बात भी नहीं सीखी? मैं ये नहीं कह रही कि वो दूध की धुली है, वो भी दूध की धुली नहीं है, लेकिन वो इन मामले में बहुत अच्छी है। एटलीस्ट उसने ससुराल का पूरा फ़र्ज़ निभाया है। वो आप देख लो, ये यहाँ पे बैठी हुई ना, वो किसी भी तरह से अम्मी को, पिज़्ज़ा को, नान को ये कमी का एहसास नहीं होने दे रही कि वो अकेले हैं। वो ना केवल रोज़ आना ऊपर जा रहे हैं, वो उनके साथ इंटरेक्ट हो रहे हैं, वो ऊपर चाहे भले ही कॉल करके बुलाती हो, बिठाती हो, लेकिन दोनों के व्लॉग में हमने ये देखा कि इसके बिना वो लोग बहुत ज़्यादा खुश हैं। तो जहर जो घोल रखा है ना, वो इसने घोल रखा है, अपनी गंदगी का, अपने दिमाग की गंदगी का जहर इसने घोला हुआ है, पूरे रिश्ते खराब करके। एक शादीशुदा बेटी जो ना अपने ससुराल में अच्छी लगती है, ना कि अपने मायके में जहर घोलती हुई अपने भाई भाभी की ज़िंदगी में। तुम्हारे भाई भाभी का ज़िंदगी भर तुम एहसान नहीं उतार सकती, उन्होंने तुम्हें इस लायक बना दिया। तुम पढ़ी लिखी नहीं थी, तुम अच्छी नहीं थी दिखने में, तुम मोटी थी, तुम्हारे शरीर भी नहीं, मैं यहाँ कोई बॉडी शेमिंग नहीं कर रही हूँ, लेकिन जो है वो नेट पर पड़े हुए, आप चाहो तो उनके पुराने फोटोज़ देख सकते हो, जब ये मुंबई में आई थी ना, कितनी मोटी थी, दोनों थ्रेडिंग मिली हुई थी और मुंह पे जो है ना अजीब अजीब से निशान थे, बहुत सारे तिल थे, रंग डल था और पूरी दांत टूटा हुआ था, पूरी जो ऊपर से नीचे तक जो मैडम ने चेंज कर दिया है ना इसको, जिससे कि ये इसको एक्टिंग स्कूल जाना था, इसका बड़ा शौक था क्योंकि इसने एक्टिंग स्कूल ज्वाइन किया, इसने डांस क्लास भी ज्वाइन करा, इसकी वो जो डांस की video है वो भी वायरल हो रही है जब ये डांस सीखने जाती थी। इसको जॉब करने के लिए अलाउ करा जिससे कि बाहर निकले तो ये बाहर भीतर का कुछ जाने सीखे, कुछ अपने पैरों पे खड़े हो, कुछ नई उसको चीज़ें मिले सीखने के लिए, समाज एक्सप्लोर करें और सीखे कि समाज में रहते हुए क्या क्या किन किन चीज़ों का हमें सामना करना पड़ सकता है। तो वो सारी चीज़ें उन्होंने अपने पैरों पर खड़े होने का हुनर इसको सिखाया। उसके बावजूद फिर जब इसने चैनल खोलने की भी बोला तो अब इसका इरादा था या इसकी भाभी का था या व्हाटएवर जिसका भी था, फिर उसमें भी सपोर्ट किया, बैठ के एक के बाद एक के बाद एक के बाद इंटरव्यू लेती गई भाई भाभी के, उनके एपिसोड ऐसे छापे, भाभी काम कर रही है कोविड में, ये खाली video लेके बनाते रहती थी, अच्छा भाभी अब सफाई कर रही हैं, अब भाई बर्तन धो रहे हैं, अब ये कर रहे हैं, ऐसे कर करके इसने अपने व्यूज़ बढ़ाए। पब्लिक इसको कहाँ जानती थी, पब्लिक जानती थी भाई भाभी को। तो उस भाई भाभी की वजह से आज ये चैनल यहाँ खड़ा कर दिया। फिर जिद की कि मुझे इस लड़के से शादी करनी है, उनकी बिल्कुल भी मर्जी नहीं थी क्योंकि वो इसका एक अच्छा भविष्य चाहते थे, लेकिन नहीं, जिद की इसने, ना केवल इसने जिद की, इवन इसने यहाँ तक की भी जिद की और इसने इतनी बदतमीजी दिखाई कि इसने फनी के पेरेंट्स को धमकी दी, उनके चौखट पे खड़े होकर वहाँ पे धमकी दी, जिसका पूरा मुदाह जो इनका मोहल्ला है वो पूरा गवाह है कि इसने धमकी दे के उनको शादी के लिए राज़ी करवाया। क्योंकि इससे पहले ये एक कांड कर चुकी थी कि एक जो लड़का था जिसके साथ भी कोई भी इसका जो कोई रिलेशन था या जो भी व्हाटएवर इसका रिश्ता था, उसकी जो मम्मी थी उन्होंने अपनी ज़िंदगी ख़त्म कर ली थी और ये किस्सा वहाँ पूरे मुदाहा में छापा पड़ा। आप चाहे जिससे मर्जी कॉन्टैक्ट करके ये पता कर सकते हैं कि यहाँ पे क्या हुआ था। यही वजह था कि फ़नी की जो बहन और बहनोई थे वो इस लड़की को अपने घर की बहू बनाने के लिए तैयार नहीं थे, क्योंकि वो भी ये देखना चाह रहे थे कि हमारा इकलौता भाई है, अगर इस तरह से ऐसी लड़की अगर कोई घर में आएगी तो हमारा घर जो है ना पूरी तरह से बर्बाद हो जाएगा और टूट जाएगा। और उसकी वो बात सच भी निकली। और यही वजह है कि वो ना इसको एक रत्ती भर पसंद करती है और ना ये उसको पसंद करती है। दोनों का 36 का आंकड़ा रहता है, ना वो इसको देखना चाहती है ना ये उसको देखना चाहती है। वो यहाँ पे होती है तो ये भाग जाती है और जब ये नहीं होती तब वो आती है। और जब ये यहाँ रह रही थी तो वो अपने ससुराल में रह रही थी। देखो वो भी अपना फ़र्ज़ निभाती है, वो भी तो बाहर रहती है ना, लेकिन जब भी यहाँ कभी आई है तो हमेशा ही अपने ससुराल में रुकी है। फ्रेंड्स हमारा तो बस यही मकसद था हंसाना, लेकिन नहीं ज़्यादा प्रैंक वाली video पसंद आते तो हम नहीं बनाएंगे। हाँ बहन मत बना, बड़ी बड़ी मेहरबानी है कि कम से कम तुम नई बच्चियों को गलत चीज़ें तो नहीं सिखाओगी, गलत गलत चीज़ों से प्रैंक के जरिए और न जाने कौन सी हद पार कर दोगी। नॉर्मल लड़ाई करेंगे बस वही दिखा देंगे, दोनों की शक्ल पे 12 बजे हुए थे, जो होता है फ्रेंड्स वही दिखाते हैं। लेकिन ये बात सही है कि मुझे प्रैंक करना था। देखो अपने मुंह से इसने एक्सेप्ट किया जो बात मैं बोल रही थी कि ये चाह रही थी कि मैं कुछ नया करूँ, कुछ नया करूं, और इसी चक्कर में ये अटक लड़ाई लेना चाहती थी, लेकिन वो सक्सेसफुल हुआ नहीं, और सक्सेसफुल जो करने की कोशिश की वो लोगों की समझ में आ गया। देखो अपने मुंह से कह दिया ना कि उसका बहाना मैंने कंटिन्यू रखा कि मैं डराती हूँ, ये ऊपर नहीं आया तो मैं इसी बात को मुद्दा बनाऊंगी, मुद्दा बना के लड़ाई झगड़ा करूंगी। लेकिन जब वो भी कामयाब नहीं हुआ और फनी आया ही नहीं और नीचे आके वो सो गया, उसके बाद इसने कॉल करके उसको बुलाया कि मुझे प्रैंक करना था, मैं ऊपर छुपी हुई थी, अब तुम ऊपर आओ, मुझे प्रैंक शूट करना है तुम्हारे साथ। और तब वो प्रैंक किया गया है, वरना तो सारी पोलें पहले ही खुल जाती, क्योंकि फनी भी इतना बेवकूफ़ नहीं है जिसके साथ वो पहले प्रैंक कर चुकी है, पंखा बंद करके सर पे दुपट्टा रख के, तो उसको पता ना चले कि एक्चुअल में यहाँ पे चल क्या रहा है। इसी वजह से पूरे कमरे में नज़र दौड़ाने वाले ने टीवी के सामने रखा हुआ, यानी कि एक स्पीकर पर रखा हुआ फ़ोन नहीं देखा। अरे भाई किसी और को बेवकूफ़ बनाना। और जब ये नहीं आए तो मैंने सोचा कि ये गुस्सा करने का यही सही मौका है प्रैंक करने का, और मैंने बड़ी ही सफाई से मैं प्री प्लान करके प्रैंक को अंजाम दे दिया। देखो लोगों का माइंड डाइवर्ट करने के लिए कह दिया। और इस व्लॉग में मुझे आपसे बहुत ही सीरियस चीज़ पूछनी थी। अभी जब व्लॉग स्टार्ट होगा तो आप देखेंगे कि गैस ब्लास्ट हो गया है, तो वो क्यों हुआ है उसका रीज़न आप मुझे कमेंट में बताइएगा। तो एक मुद्दे से भटकाने के लिए दूसरा मुद्दा पकड़ा के चली गई, और एक ये कहते हैं ना बच्चे को बहलाने के लिए जैसे झुंझुना दे देते हैं वैसे ही। और पब्लिक तो भाई पब्लिक है, आधी समझदार है तो आधी बेवकूफ़ है। अब जो इसकी पब्लिक है वो डेफिनेटली बेवकूफ़ है, वो लग गई है बस वहाँ पे इसको सजेशन देने के लिए, ऐसे हमारे साथ भी हुआ था वैसे भी हुआ था। तो वो वाला पिछला मुद्दा जो था वो तो दबा दिया ना इसने, मिट्टी डाल दी, अब नया मुद्दा आगे शामिल करके दे दिया। लेकिन मैं फिर भी यही कहूँगी, इन कपड़ों को बहन धो भी लिया कर कम से कम, इस बरसात में तो सूखते भी नहीं इतनी जल्दी। और ये एक ही नाइट सूट था, तुम्हारे पास तो बहुत पैसा था, 3-4 नाइट सूट खरीद के ले आती। क्या एक ही कपड़ों को, दो ही कपड़ों को रिपीट करिए? सूट तो बदल दे, क्योंकि सूट तो पीआर में आए हुए होते हैं, लेकिन जो घर में कपड़े पहनने हुए होते हैं ना वो तो कम से कम 3-4 सूट खरीद लाती है। अगर तुम्हें इतने ही अच्छा लग रहा था ये नाइट सूट, इसको उतारती है, गंदा पसीना बदबूदार दरवाजे के पीछे टांग देती है, और फिर रात होती है फिर इसको बिना धुले को पहन लेती है, फिर सुबह सुबह उठ के ये video बना ली। कम से कम इसको धोते लेती। वैसे भी तुम्हें तो जब भी नहीं धोना, धोना तो तुम्हारी काम वालियों को ही तो धुलवा ही लिया होता कम से कम। बहुत ज़्यादा गंदी, वेरी बैड। चालू अपी, नेक्स्ट टाइम इसको धुलवा के पहनिएगा। छी। चलिए तो भाई ये पॉइंट है जो मुझे जल्दी से आपके साथ शेयर करने थे। I hope आपको ये सब पसंद आया हो। पसंद आया हो तो क्या करना है, लाइक करना है, शेयर करना, और पूरे व्लॉग का रिव्यू हम करेंगे नेक्स्ट पॉडकास्ट में, तो उसको देखना बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा और अपने पॉइंट ऑफ व्यू हमारे साथ जरूर शेयर कीजिएगा। चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट video में, टिल then bye bye, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।